हेलो गाइस, मेरा नाम है सक्षम डोबरियाल, ये है Nrx knowledge channel, जहां पर हम बातें करते हैं ड्रग्स के बारे में और मैं local anaesthetic के बारे में आपको थोड़ी जानकारी दूंगा। मैंने अपनी कुछ वीडियोस बनाई थी, हालांकि मेरी थोड़ी तबीयत खराब थी उसको कंटिन्यू रख पाया था, पर local anaesthetic के बारे में आपको कुछ जानकारी दूंगा। आज मैं आपको थोड़ा सा आपको थोड़ा इनके बारे में कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स बताऊंगा। जो दो टाइप के local anaesthetic हैं, और वो जो दो टाइप के local anaesthetic आप जानते ही होंगे, एक है ईस्टर और एक है अमाइड। ईस्टर और अमाइड। अगर सिंपल और साफ बात में मैं रासायनिक विज्ञान के बारे में बात करूं तो सी ओ एन एच टू हम यहां पर अमाइड ग्रुप को कहते हैं, है ना, और R C O O R dash जो रहता है वो हमारा ईस्टर ग्रुप रहता है, ठीक है, ऐसे ऐसे रहता है। अब ईस्टर ग्रुप में मैंने आपको बताया था जिसमें आपका क्या रहता है, सिंगल आई रहता है, ठीक है। जैसे लिग्नोकेन है, लिग्नोकेन, लिग्नोकेन की spelling L I G O N C A I N E है। अब दो आई लग रहे हैं, दो आई लग रहे हैं, तो जो दो आई लग रहे हैं आप ये समझ लीजिए ये क्या है, अमाइड ग्रुप है, ठीक है। जब दो आई लग रहे हैं, इसकी ट्रिक है, दो आई जब लग रहे हैं तो वो अमाइड ग्रुप है, और जो दूसरे उसको छोड़ के हैं जिनमें सिंगल आई आ रहा है वो ईस्टर ग्रुप है, ठीक है। अब मैं आपको कुछ बता दूं, जैसे कि मैं आपको कुछ बात बताना चाह रहा हूं, ठीक है। जो आपके ईस्टर ग्रुप के वो हैं, क्या बोलते हैं, local anaesthetic है, ठीक है। ईस्टर ग्रुप के local anaesthetic हैं वो मेटाबोलाइज होते हैं, ठीक है, बिल्कुल मेटाबोलाइज होंगे एक एंजाइम से जिसको हम कहेंगे प्लाज्मा कॉलिन एस्ट्रेस, ठीक है। एस्ट्रेस एंजाइम को दर्शाने के लिए एज लगता है बहुत सारी एंजाइम में, परमिएज, जाइमेज, सुने होंगे ऐसे नाम, एज लगता है एंजाइम को। और एंजाइम क्या होती है, ये एक बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होते हैं हमारी बॉडी के अंदर। अगर हम ध्यान दें ये रिएक्शन को तेज करते हैं पर रिएक्शन में कभी पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, ठीक है। कोई भी चीज हो, अगर हम कुछ खाना खाएं तो आपने देखा सलाइवरी अमाइलेज होता है जो हमारे कॉम्प्लेक्स फूड को तोड़ता है, जो हमारे सलाइवा में होता है, ठीक है। तो अमाइड भी कहीं ना कहीं मेटाबोलाइज होता होगा। तो अमाइन जो अमाइड है C O N H two group, ठीक है, वो मेटाबोलाइज्ड होता है आपके लिवर माइक्रोजोम में, ठीक है। अमाइड जो होते हैं, ठीक है, वो मेटाबोलाइज्ड होते हैं लिवर माइक्रोजोम्स में, ठीक है। और इनका कौन सा प्रोसेस रहता है, डी एल्काइलेशन एंड हाइड्रोलाइसिस। ये एक सिंपल सी साफ बात है जो मैंने अभी आपको बताई है क्या इसका रहता है, ठीक है। अब थोड़ा मैं इनके बारे में कुछ कंपैरिजन भी करूंगा, ठीक है। कंपैरिजन के बारे में भी आपको मैं बात बताऊंगा। जैसे मैं आपको एक बात ये बता दूं कि जो लो पीएच रहता है ड्रग का, ठीक है, वो मोर आयोनाइज रहता है स्टेट में, और ये क्या रहते हैं जब लो पीएच के कारण तो वो क्या रहता है, unable to cross plasma membrane, वो ना प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पाते, सोडियम कार्बोनेट डालने से जो ड्रग होता है वो बहुत ज़्यादा आयनाइज्ड, नॉन आयनाइज्ड हो जाता है स्टेट में और क्रॉस कर सकता है मेम्ब्रेन को, ठीक है। तो कहीं ना कहीं बेसिक करने के लिए हम नॉन आयनाइज्ड बनाने क्या होगा, मेम्ब्रेन को क्रॉस कर सकता है, ठीक है। अब थोड़ी हम बात जान लेते हैं, मैं आपको बात बताऊंगा कि अमाइड्स का कंपैरिजन क्या रहेगा ईस्टर से, ठीक है। अमाइड्स के कुछ कंपैरिजन रहेंगे ईस्टर से, वो मैं आपको पूरी बात बताऊंगा। ईस्टर्स का कंपैरिजन जो हम कर रहे हैं, जो भी है अमाइड का। सबसे पहली बात, अगर हम बात करें कि जो अमाइड रहते हैं वो ज़्यादा इंटेंस और लॉन्ग लास्टिंग एनेस्थीसिया है as compare to more intense, ठीक है, एंड लॉन्ग लास्टिंग एनेस्थीसिया किसके प्रति, ईस्टर के प्रति। ये अल्फा वन, ठीक है, अल्फा वन ग्लाइकोप्रोटीन प्लाज्मा में बाइंड करेंगे, ठीक है। ये क्या करेंगे, प्लाज्मा एस्ट्रेज एंजाइम से नहीं होंगे क्योंकि ये लिवर माइक्रोसोम में डीअल्काइलेशन और हाइड्रोलाइसिस के प्रोसेस से मेटाबोलाइज होते हैं, ठीक है। बहुत ही कम चांसेस है, ठीक है, बहुत ही क्या मतलब मैं बोलूं लेस चांसेस किसी को हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन हो गया, ठीक है, हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन हो गया। जैसे आप बोलते हैं ना कि कभी-कभी एक रिएक्शन हो गया, दवाई खा ली और आपको एलर्जिक सिंड्रोम हो गया, तो वही चीज के बारे में मैं आपको सिंपल और साफ बात आपको बता रहा हूं, ठीक है। अब शॉर्ट ड्यूरेशन में है तो लेस इंटेंस एनाल्जेसिया, तो इससे क्या होगा कि जो और वो रहते हैं ड्रग उनसे हाइपर रिस्क रहता है सेंसिटिविटी, हाइपर सेंसिटिविटी का। ईस्टर जो होते हैं वो रेयरली क्या करते हैं, नर्व ब्लॉक करते हैं और स्टिल यूज होते हैं म्यूकस मेम्ब्रेन में, ठीक है, ये वाली बात रहेगी, ठीक है। पर अब सवाल उठता है थोड़ी और बातों पे जानने के लिए, हम बात करेंगे कुछ सरफेस एनेस्थीसिया के बारे में, ठीक है, कि सरफेस एनेस्थीसिया थोड़ा बहुत क्या रहता है। ये अभी इंट्रो नहीं है जो सल्फे, अ, रहता है, ये बस इंट्रो इन द सेंस कि पूरी तरीके से मैं अभी इसको बता रहा हूँ, मैं बस थोड़ा बता रहा हूँ सरफेस एनेस्थीसिया के बारे में कि क्या रहता है। सरफेस एनेस्थीसिया को हम क्या कहते हैं, टॉपिकल एनेस्थीसिया भी कहते हैं, जो सरफेस पे इस्तेमाल होते हैं। बहुत सारी ऐसे ऐसे चीज़ें रहती हैं, आंख में जब रहती है, कभी किसी को सर्जरी कराना है तो कल्डिसेक कैविटी पे वो इंजेक्शन रखते हैं, तो उससे पहले थोड़ा वो इंजेक्शन लिग्नोकेन, प्रोकेन, इन सब का इस्तेमाल करते हैं और फिर इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे रहते हैं, आपने देखा होगा, मैंने आपको बताया था एक छाले की दवाई आती है स्माइल नाम से, ऐसी कुछ उसका ब्रांड नेम रहता है, उसमें लिग्नोकेन प्लस कॉलिन सैलिसाइक्लेट रहता है। जब भी आपके छाले हो जाते हैं आपके होठों होठों पे, तो क्या रहता है उस जगह वो पर्टिकुलर सुन कर लेता है, कॉलिन साइक्लेट बैक्टीरिया को मार के बहुत ज़्यादा लार से निकाल देता है मुंह से, ठीक है, ऐसे रहता है, ठीक है। थोड़ा जान लेते हैं वैसे कि क्या है ये हमारा, अ, surface anaesthesia, soluble surface anaesthesia के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। जो आपका रहता है soluble surface anaesthesia, soluble surface anaesthesia, ठीक है, उसके बारे में बता देते हैं, ठीक है। सरफेस एनेस्थीसिया, टॉपिकल एनेस्थीसिया जो उस पर म्यूकस मेम्ब्रेन पे अप्लाई होते हैं, ये म्यूकस मेम्ब्रेन पे अप्लाई हैं, ठीक है। म्यूकस मेम्ब्रेन पे रैपिडली एब्जॉर्ब होते हैं, रैपिडली आपके एब्जॉर्ब होते हैं, ठीक है। और क्या बोलते हैं, इंटैक्ट स्किन पे अगर हम बात करें तो थोड़ा पुअर है, ठीक है, इफेक्ट। और इसके बारे में बात करें ओरल इंजेक्शन की अगर मैं बात करूं, ओरली प्रोकेन और लिग्नोकेन, प्रोकेन एंड लिग्नोकेन, ये दो एनेस्थीसिया, इनका सबसे ज्यादा ऊपर का साइन दिया फर्स्ट पास मेटाबॉलिज्म है, ठीक है। अब ये कहां पे, लिवर में, ठीक है, ओके, ऐसा ऐसा इसका रहता है, ठीक है। अब इसके थोड़े इफेक्ट के बारे में बात कर सकते हैं, एक्शन toxicity के बारे में। तो एक्शन toxicity क्या रहेगी उसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि क्या क्या इसमें चीज़ें रहेंगी एक्शन toxicity में। अगर हम बात करें सी एन एस का, आ, क्या बोलते हैं, आ, लोकल एनेस्थेटिक्स का सी एन एस पे क्या इफेक्ट रहेगा, ठीक है। तो सबसे पहली बात है कि सबसे पहले अगर कोई सी एन एस, मतलब मान लो किसी ने कोक कर लिया, कोकेन, तो उससे पहले क्या रहेगा, उसे लाइट हेडनेस, हेडनेस रहेगा, ठीक है। उसको ऐसा लगेगा थोड़ा क्या बोलते हैं सर हल्का हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद क्या होगा, नमनेस आ जाएगी, नमनेस मतलब सुन पड़ जाएगा। ये नम शब्द है ना, ये नम शब्द, ये जो सुन करने वाला, इसी के नाम पे नारकोटिक शब्द का स्था-, स्थापना हुई थी, ठीक है। ये समझ लो मैंने लिख दिया स्थापना, ठीक है। एक तरह से मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पर नारकोटिक तो नहीं बता रहा, पर मैं आपको ये बात बताना चाह रहा हूँ कि नारकोटिक जो शब्द है तो it's kind of a numb word से ही लिया गया कि नम करने वाले, ठीक है। डिजीनेस हो जाएगा, ठीक है, एकदम से चक्कर टाइप आना, डिजीनेस हो जाएगा और टाइनेटस होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। कान में आपको ध्वनि दिक्कत, ठीक है। विजुअल चेंज आना शुरू हो जाएगा, बाहर का जो विजुअल है वो आपको चेंज थोड़ा अजीब सा लगेगा, ठीक है। आपकी आंखों से आपको जो दिख रहा है वो थोड़ा आपको चेंज लगेगा, ठीक है। आगे आगे बढ़ते बढ़ते जैसे जैसे आगे आगे बढ़ता रहेगा ये सब ग्राफ जैसे जैसे करके बढ़ता रहेगा तो आपको ड्राउजीनेस आएगी, ठीक है, आलसीपन टाइप लगेगा, ठीक है। आपकी स्पीच डिफेक्ट आएगी, ठीक है, बोल नहीं पाओगे ढंग से, ठीक है। और आगे बढ़ोगे तो मिर्गी टाइप आ सकती है, कन्वल्शन आपको आना लग जाएगा। और अगर ये पूरा ग्राफ ऐसे ऐसे सीधा जाता ही रहा, मिर्गी मिर्गी आई, तो आप सीधा जाओगे कोमा में और रेस्पिरेटरी डिप्रेशन आ जाएगा, ठीक है। और इसका एग्जाम्पल कोक ही है, ठीक है। ऐसा कौन सा ड्रग करता है, कोक मीन्स कोकेन, ठीक है, मैंने स्लैंग नेम में लिख दिया, ठीक है। अब ब्लड वेसल और सी वी एस पे देखेंगे, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पे, ठीक है, कार्डियोवास्कुलर सिस्टम पे कैसे रहता है थोड़ा ये जान लेंगे।
ब्लड वेसल पे देखें, ब्लड वेसल पे देखें कि ब्लड वेसल पे इसका क्या रहता है। पहली बात, ब्लड वेसल पे क्या रहेगा, फॉल करेगा ब्लड प्रेशर को, ठीक है। इसमें बस एक का थोड़ा मैं बोलूँगा कि एक्सेप्शन केस है, वो है कोकेन का, क्योंकि वैसो कंस्ट्रिक्शन करता है, ठीक है। इससे क्या होगा, धीरे धीरे करके सिंपैथेटिक ब्लॉकेज, और फिर क्या होगा, धीरे धीरे करके ज़्यादा हुआ तो कार्डियोवैस्कुलर कोलैप्स होगा, ठीक है। इससे सीवीएस पे मायोकार्डियल इन्फेक्शन भी होने के चांसेस रहते हैं, ठीक है। मायोकार्डियल डिप्रेशन, ऐसी ऐसी चीज़ें ऐसे करके, और ज़्यादा फॉल हुआ बीपी तो हाइपोटेंशन, हाइपो मीन्स कम, हाइपर मीन्स ज़्यादा, आइसो मीन्स एकमात्र, ठीक है। तो एक जो आपका रहता है, मैं आपको एक बात बता दूं, एक क्यूनिडीन नाम का ड्रग रहता है, ठीक है। क्यूनिडीन ड्रग आपका सिनकोना के पौधे से निकलता है, सिनकोना। अगर अगर आपको सिंपल इसमें सिनकोना में क्यूनिन और क्यूनिडीन रहते हैं, क्यूनिडीन आपका एंटी अरिथमिक काम करता है और जो क्यूनिन रहता है ड्रग वो आपका एंटी मलेरियल काम करता है। क्यूनिडीन अगर सिंपली एक और प्लांट से भी निकलता है जिसे रेमिजिया पेंडिकुलाटा कहते हैं, इस स्पीसीज से भी निकलता है, ठीक है, रेमिजिया पेंडिकुलाटा से, ठीक है। ये वाला भी आप ध्यान रखना, ठीक है। ऐसी ऐसी मैंने कुछ बात बता रहा था, ठीक है, ऐसी ऐसी करके कुछ और चीज़ें अगर मैं बात बोलूं कि और चीज़ें क्या हैं, तो मैं आपको बता दूं कि प्रोकेन जो रहता है वो एंटी एरिथमिक एक्शन नहीं शो कर पाता, ठीक है, मतलब उसे यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि एक तो शॉर्ट ड्यूरेशन, दूसरा toxicity कहाँ पे, सीएनएस पे। तो केन को अमाइड बना दो और ड्रग का नाम प्रोकेन से प्रोसिनामाइड बना दो, तो procainamide is a better choice, ठीक है। अब जो बुपिवाकेन है, ठीक है, बुपिवाकेन ये भी यूज़ नहीं हो रहा है, इसका रीज़न क्या है कि इनका कार्डियोटॉक्सिसिटी ज़्यादा है आजकल के समय में, ठीक है। और लिग्नोकेन का भी इस्तेमाल अगर हम देखें तो, तो बहुत ही प्यारा सरफेस एनेस्थीसिया है, एंटी एरिथमिक यूज़ होता है, एंटी एरिथमिक यूज़ होता है, ठीक है। अब toxicity से जो भी मैंने आपको बात बताई वो इसके बारे में बताई थी, इन ड्रग्स के बारे में, ऐसे ऐसी बारे में, ठीक है। और अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा थोड़ा बहुत हर एक इंडिविजुअल local anaesthetic की कुछ खूबियाँ, कुछ बातें, ये सब चीज़ें बताऊंगा। तब तक के लिए वीडियो इतनी थी, थोड़ा बहुत मैंने बताया कि इनकी करेक्टरिस्टिक्स और सरफेस एनेस्थीसिया लगभग, ठीक है, और बाकी फिर आपको आगे थोड़ा सा बताता हूँ। Thank you.